हेलो फ्रेंड्स, blockbuster food में आप सभी लोगों का स्वागत है। क्या आपके घर में बस एक कप चना दाल है? अगर है तो आज की रेसिपी आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। अगर आपने इसे एक बार घर पर बना लिया तो कभी भी आप बाहर से लाना नहीं पसंद करेंगे। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपकी समझ में आएगा कि आखिर वीडियो में है क्या और क्या बन रहा है। तो आज की रेसिपी जिसको मीठा पसंद है उसे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी और जिसे नहीं भी पसंद है उसे भी पसंद आएगी। तो एक बार इसे ट्राई ज़रूर करना। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक कप चना दाल, उसे अच्छे से वॉश करके मैंने तीन से चार घंटे के लिए भिगो कर रख दिया। तो आप भी पहले अच्छे से वॉश करके और उसे भिगो कर रख दीजिएगा। ये देखिए एकदम अच्छे से भीग चुकी है और देखिए टूट भी रही है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, तो हमारी चना दाल है इसे हम ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंडर में आप दाल को डाल दीजिए और उसे अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए। दरदरा नहीं रखना है, एकदम अच्छे से ग्राइंड हो जाए। और ये देखिए दाल बहुत ही अच्छे से ग्राइंड हो चुकी है। बस ऐसे ही आपको दाल को ग्राइंड कर लेना है। और अगर आप इसे अलग से किसी बोल में निकालना चाहते हैं तो आप इसे निकाल सकते हैं, नहीं तो आप इसके छोटे-छोटे से laddu बना लीजिए। laddu नहीं बनाने हैं तो ऐसे ही छोटे-छोटे से राउंड राउंड शेप के जैसे पकौड़ी बनती है उस तरह से बना लीजिए। और फिर आपको ऑयल गरम करना है। कोई भी ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं, सरसों का तेल मत यूज़ करिएगा। और फिर उसके बाद छोटी-छोटी बॉल्स बनाकर सारी की सारी बॉल्स फ्राई कर लेनी है। तो आज के बाद से आप motichoor के laddu कभी भी मार्केट से लाना नहीं पसंद करेंगे। बस एक बार अगर आपने घर पर बना लिया ना तो बस motichoor घर पर ही बनकर तैयार हो जाएगा। बस दस से पंद्रह मिनट लगेगा इसे बनाने में और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सॉफ्ट दानेदार laddu बनकर तैयार हो जाएगा। ऐसे ही करके जो सारे हमने छोटे-छोटे से ये laddu बनाए हैं इन्हें फ्राई कर लेना है पहले और इन्हें ब्राउन होने तक हमें पकाना है। अच्छे से ऐसे ही हिलाते डुलाते हुए इसे पका लेना है। और ये देखिए सारे के सारे ब्राउन हो गए हैं। ऑयल थोड़ा ज़्यादा ही डालिएगा पैन में ताकि अच्छे से ये फ्राई हो। फिर बस आप इन्हें निकाल लीजिए और इन्हें ठंडा होने दीजिए। दो से तीन मिनट में जब ये ठंडे हो जाएं, ये बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं। अगर आपको लगे कि ये नहीं पके तो आप इन्हें फिर से एक बार फ्राई कर सकते हैं।
आप देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे से टूट रहे हैं। अब इन्हें हमें फिर से ग्राइंड करना है। फ्राई होने के बाद इन्हें हमें फिर से एक बार ग्राइंड करना है। आप इन्हें ऐसे तोड़ कर डालेंगे तो आराम से ये ग्राइंड हो जाएँगे। अगर सीधा डाल देंगे तो फिर ग्राइंडर में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है और मिक्सर से भी आवाज़ आती है, मिक्सर भी ख़राब हो सकता है। तो बस इन्हें ऐसे ग्राइंड करना और ये देखिए पूरा अच्छे से फिर से पाउडर बन गया है और एकदम पकी हुई जैसे बेसन से खुशबू आती है ना, वैसे इसमें खुशबू आ रही है। अब हम बना लेते हैं चाशनी। तो चाशनी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कप चीनी ली है और चीनी को मैंने पैन में डाल दिया है। थोड़ा सी इसे ऐसे मिक्स करिएगा, एकदम धीमी फ्लेम रखिएगा गैस की। फिर इसके बाद हम इसमें एक कप पानी डालेंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस जिस कप से हमने चीनी ली है उसी कप से हम इसमें पानी डालेंगे। और फिर बस पूरी चीनी को ऐसे ही मिक्स करेंगे, बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अगर आप थोड़ा सा कलर डालना चाहते हैं तो बहुत ही थोड़ा सा बस एक ड्रॉप येलो कलर आप उसमें डाल सकते हैं। फिर पूरे पेस्ट को इसमें हम डाल देंगे। अब इसे हमें बहुत देर तक नहीं पकाना है क्योंकि हम इसे पहले ही सारी चीज़ों को पका चुके हैं। बस चाशनी अच्छे से मिक्स हो जाए पूरे पूरे पेस्ट में, उतनी देर तक हमें इसे पकाना है। बहुत ही अच्छे से इसे मिक्स करना है। ऐसे ही धीमे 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 पूरे पेस्ट को अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच घी और फिर से थोड़ा सा इसे हम मिला लेंगे। मैंने आपसे कलर डालने को बोला था तो आप कलर पहले ही डालिएगा पानी में, मतलब जो हमने चाशनी बनाई है बाद में मत डालिएगा। मैं भूल गई थी तो मैंने थोड़ा सा बाद में डाला, बट उतना अच्छा कलर नहीं आया। और फिर बस लीजिए हमारा जो laddu का पेस्ट है वो बनकर तैयार हो चुका है। अब बस आप इसके छोटे छोटे से गुल गुल से laddu बना लीजिए। देखा, बस पंद्रह मिनट लगा होगा, पंद्रह मिनट में बहुत ही टेस्टी से मोतीचूर के laddu घर पर बनकर तैयार हो गए और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं। आप इन्हें मेहमानों को खिलाइए, घर पर सबको खिलाइए, सबके लिए बनाइए और एक बार ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा इसे बनाना, आप लोग को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा क्योंकि ये रेसिपी इतनी ज़्यादा आसान है बनाने में, ना टाइम लगना है, कुछ भी नहीं होना, बस फटाफट से बनकर ये तैयार हो जाएगी और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो बस अब आप मोतीचूर के laddu घर पर ही बनाइए और सबको खिलाइए और अब बाहर से कभी मत लाइएगा। एक बार ट्राई करना तो बनता है, तो ट्राई करना और कमेंट्स में बताना भी कि आप लोग के laddu कैसे बने और आप लोग को वीडियो कैसी लगी। तो चैनल को सब्सक्राइब तो करना ही करना है, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि सबसे पहले आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके और आपको आज क्या बनाना है नई रेसिपी उसका आइडिया भी मिल सके।